नमस्कार दोस्तों, आप सभी को स्वागत है Concept Academy के यूट्यूब चैनल पर। और हम डिस्कस कर रहे कर रहे थे आपका उत्तराखंड का इतिहास और आज बात करेंगे पृथक राज्य आंदोलन की, जो आपका उन्नीस सौ उनचास के बाद से चलता है। तो लिखा हुआ है, जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में 1938 में में कांग्रेस का विशेष अधिवेशन श्रीनगर में हुआ था। ये आप याद रखना, विशेष अधिवेशन है। मुख्य अधिवेशन जो होता था हमेशा दिसंबर में किया जाता था, तो विशेष अधिवेशन होता आपका श्रीनगर में, गढ़वाल। उस अधिवेशन में सबसे पहली बार गढ़वाल और कुमाऊं को जोड़कर एक अलग राज्य बनाने की बात उठी थी। तो अगर पूछा जाता है कि कब से स्टार्ट हुआ तो 1938। पूरन पूरन चंद जोशी जो थे द्वारा उस समय भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी उसके महासचिव हुआ करते थे, तो उन्होंने उन्नीस सौ बावन में भारत सरकार को उत्तराखंड को एक अलग राज्य बनाने की मांग की थी। तो ये भी आपने याद रखना है। आगे लिखा हुआ, बाद में जवाहरलाल नेहरू को वीर चंद्र सिंह गढ़वाली ने भी योजना का प्रारूप दिखाया था। उसके बाद लिखा फजल अली आयोग, जो आपका क्या है स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन बोल सकते हैं कमीशन है, 1953 में बना था। उन्नीस सौ तिरपन में राज्य पुनर्गठन आयोग फजल अली आयोग है। और राज्य पुनर्गठन जो अधिनियम था वो आया था आपका उन्नीस सौ छप्पन में, और जिसके तहत आपका आंध्र प्रदेश पहला क्या था, भाषाई आधार पर राज्य बना था भारत का। तो फजल अली आयोग के द्वारा 1955 में एक अलग क्षेत्र और उत्तर प्रदेश को पुनर्गठन करने की बात रखी गई थी। इसको उत्तर प्रदेश के नेताओं ने क्या कर दिया था उस टाइम पे, खारिज कर दिया था। ये आपने याद रखना है। टिहरी रियासत के जो आखिरी राजा थे मानवेंद्र शाह साठवें, उन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन में अपने स्तर पर भी ये बात की कि यह बात रखी कि राज्य बनना चाहिए अलग, ठीक है ना, और उसके लिए आंदोलन भी किए थे। दया कृष्ण पांडे जो पर्वतीय राज्य परिषद के अध्यक्ष थे, और गोविंद सिंह मेहरा जो उपाध्यक्ष थे, और नारायण दत्त जो क्या थे इसके महासचिव थे। पर्वतीय राज्य परिषद की स्थापना रामनगर में करते हैं पच्चीस चौबीस पच्चीस जून उन्नीस सौ सड़सठ को, इसी आधार पर ये आपने याद रखना। तो दयाकृष्ण पांडे, गोविंद सिंह मेहरा और नारायण दत्त। आगे लिखा हुआ है, उत्तर प्रदेश की सरकार ने उसके पहाड़ी क्षेत्रों में विकास करने के लिए उन्नीस सौ उनहत्तर में पर्वतीय विकास परिषद की स्थापना की थी। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव पूरन चंद जोशी द्वारा कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा की स्थापना 3 अक्टूबर 1970 में करी गई थी। इसके साथ ही उन्होंने अलग राज्य बनाने की क्या रख दी थी, मांग रख दी थी दोबारा से। उत्तराखंड परिषद का नैनीताल में उन्नीस सौ बहत्तर में गठन हुआ था, यह आपने याद रखना है, ठीक है ना, उन्नीस सौ बहत्तर में गठन हुआ था। और इसके सदस्यों ने आंदोलन को आगे बढ़ाते हुए दिल्ली में क्या दिया था, धरना दिया था। प्रताप सिंह नेगी द्वारा बद्रीनाथ से दिल्ली, ये बहुत इंपॉर्टेंट घटना है, तक की पैदल यात्रा की गई थी और इस यात्रा में उन्होंने दिल्ली चलो का नारा दिया था। ये यात्रा उन्नीस सौ तिहत्तर में तय की गई थी। उसके बाद आता उत्तराखंड युवा परिषद, इसकी स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में हुई थी और इसी के सदस्यों ने उन्नीस सौ अठहत्तर में संसद का घेराव कर लिया था। उत्तराखंड क्रांति दल की स्थापना होती है नाइनटीन सेवेंटी नाइन में और इसके पहले अध्यक्ष बनते देवीदत्त पंत, डी डी पंत। पर्वतीय जन विकास परिषद की अगर बात करें या समिति की बात करें तो उसकी मंसूरी में जो मसूरी है उसमें चौबीस पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ उनासी को स्थापना कर दी जाती है पर्वतीय जन विकास समिति की।
आगे लिखा, जैसा कि गढ़वाल और कुमाऊं तब तक उत्तर प्रदेश के ही भाग थे, तब उत्तराखंड क्रांति दल ने पर्वतीय क्षेत्रों के आठ जिलों को जोड़कर एक अलग राज्य बनाने की मांग रखी थी। यह मांग त्रिपन सिंह नेगी के नेतृत्व में की गई थी और इसी के साथ उन्होंने दिल्ली में रैली भी की थी। बाद में उत्तराखंड क्रांति दल का विभाजन हो जाता है 1987 में और इसके नेता बनते हैं कौन? काशी सिंह एरी। उत्तराखंड क्रांति दल तेईस नवंबर उन्नीस सौ सतासी को अलग राज्य बनाने के लिए दिल्ली में धरना देता है और हरिद्वार को उत्तराखंड में मिलाने के लिए राष्ट्रपति को ज्ञापन भेजता है। उत्तराखंड उत्थान परिषद की स्थापना, जिसे बोलते हैं उत्तराखंड डेवलपमेंट काउंसिल, की स्थापना सोवन सिंह जीना ने की थी उन्नीस सौ अट्ठासी में, ये आपने याद रखना है। और उन्नीस सौ उन्नबे में उत्तरांचल संयुक्त संघर्ष समिति की स्थापना भी कर दी जाती है इसी आ, बोल सकते हैं फहरिस्त में। द्वारिका प्रसाद उनियाल की बात करें तो 11 से 12 फरवरी उन्नीस सौ उन्नबे को उनके द्वारा भी रैली निकाली जाती है। गैरसैंण चमोली में उन्नीस सौ बयानबे में उत्तराखंड क्रांति दल का अधिवेशन होता है और इस अधिवेशन में गैरसैंण को राजधानी के रूप में देखा जाता है। इसको उत्तराखंड के प्रथम ब्लूप्रिंट के रूप में देखा जाता है। तो गैरसैंण, उस समय चर्चा होती है कि गैरसैंण को क्यों बना दिया जाए, उत्तराखंड की राजधानी बना दिया जाए, तो 1992 और ये इनिशिएट है किसका? उत्तराखंड क्रांति दल का। उस समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव थे और उन्नीस सौ तिरानवे में उत्तराखंड राज्य के लिए नगर विकास मंत्री रमाशंकर कौशिक के नेतृत्व में, याद रखना उस समय कौन थे आपके नगर विकास मंत्री रमाशंकर कौशिक, उनके नेतृत्व में एक कैबिनेट समिति की स्थापना की जाती है। अब जो कौशिक समिति है वो मई उन्नीस सौ चौरानबे को एक रिपोर्ट देती है जिसमें क्या रहता है कि गैरसैंण को राजधानी बनाने की बात की जाती है। गैरसैंण को उत्तर प्रदेश की और कौन सी आपकी, तो वो बनाई जाती है ग्रीष्मकालीन राजधानी बना दो बोल के। आगे लिखा 21 जून उन्नीस सौ चौरानवे को कौशिक समिति इस बात को मान लिया, मान लेती है। अब आता है खटीमा कांड, सबसे इंपॉर्टेंट है। लिखा हुआ उत्तराखंड को अलग राज्य बनाने के लिए आंदोलनकारियों ने 1 सितंबर उन्नीस सौ चौरानबे को खटीमा उधम सिंह नगर में वहाँ रैली चलाते हैं और उसी रैली के ऊपर पुलिस ने क्या कर दिया था, गोलियां बरसा दी थी, जिसके कारण उस रैली में कई लोग शहीद हो जाते हैं और इसी को क्या कहा जाता है, खटीमा कांड। तो ये आप, ये आपने याद रखना कि 1 सितंबर उन्नीस सौ चौरानबे को की ये घटना है। नेक्स्ट आता है मसूरी कांड। अगले दिन 2 सितंबर उन्नीस सौ चौरानबे को खटीमा कांड का विरोध प्रदर्शन मसूरी के झूलाघर में हो रहा था और उन विरोध या उस या विरोध कर रहे आंदोलनकारियों पर भी पुलिस ने क्या चला दी थी, गोलियां बरसा दी थी, जिसमें हंसा धनई और बेलामती चौहान ये दो महिलाएं रहती हैं, शहीद हो जाती हैं, ये पूछा जाता है पेपर में। आगे लिखा हुआ है इसमें एक पुलिस अधिकारी उमाकांत त्रिपाठी की मृत्यु हो जाती है और इस घटना को मसूरी कांड के नाम से जाना जाता है। फिर होता है भाई सीधे एक महीने बाद रामपुर तिराहा कांड। तो ये आपको मुजफ्फरनगर में, ये आपने याद रखना है। तो 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानबे को कुछ आंदोलनकारी दिल्ली में होने वाली रैली में भाग लेने के लिए जा रहे थे, तो रास्ते में पुलिस क्या कर देती है, रामपुर तिराहा मुजफ्फरनगर में आंदोलनकारियों को पकड़ लेती है और काफ़ी ज़्यादा बुरा व्यवहार करती है। बसों से नीचे उतारा जाता है उन्हें, महिलाओं के साथ भी पुलिस अभद्र व्यवहार करती है और गोलियां भी चलाती है, जिससे क्या होता है कि कई लोग अपने प्राण गंवा देते हैं और इसी को क्या कहा जाता है, रामपुर तिराहा कांड कहा जाता है। ठीक है, तो खटीमा कांड एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानबे, मसूरी कांड दो सितंबर उन्नीस सौ चौरानबे और रामपुर तिराहा कांड कितना, दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानबे को हुआ था।
इस घटनाक्रम को क्रूर शासक की क्रूर साजिश भी कहा जाता है, ये आपने याद रखना है। और इसे रोम के नीरो कांड की भी संज्ञा दी जाती है। नीरो जो था वो रोमन साम्राज्य का एक शासक था, ये लगभग पहली शताब्दी ईस्वी के आसपास का शासक था और इसी तरीके का बोल सकते हैं काफ़ी ज़्यादा क्रूर शासक था, जिसने क्या कर दिया, अपनी जनता पे गोलियां चला दी थी। तो उसके साथ क्या की जाता है, इसका बोल सकते हैं तुलना की जाती है। उत्तरांचल आंदोलन संचालन समिति 25 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे में संविधान बचाओ यात्रा चलाती है। अब आता है श्रीयंत्र टापू कांड। तो श्रीयंत्र टापू आपका श्रीनगर में, तो उत्तराखंड में चल रहे ऐसे कांड और अप्रिय घटनाओं की वजह से आंदोलनकारियों ने आमरण अनशन करना शुरू कर दिया था। पुलिस और आंदोलनकारियों के बीच में संघर्ष होता है और यशोधर बेजवाल और राजेश रावत, ये पेपर में टपका था, यशोधर बेजवाल और राजेश रावत इसमें शहीद हो जाते हैं। 10 नवंबर उन्नीस सौ पचानवे की घटना है आपकी। अंततः 15 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे में उस समय के प्रधानमंत्री एच डी देवेगौड़ा ने उत्तराखंड को एक अलग राज्य बनाने की घोषणा कहाँ से करते हैं? दिल्ली के लाल किले से करते हैं छियानवे में। लोकसभा में उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक 27 जुलाई 2000 में पेश किया जाता है। 1 अगस्त 2000 को लोकसभा में पारित किया जाता है और 10 अगस्त को आपका राज्यसभा में पास कर दिया जाता है। उसके बाद उस समय के तत्कालीन जो आपके राष्ट्रपति रहते हैं के आर नारायण, 28 अगस्त 2000 को हस्ताक्षर उस पर कर देते हैं। और याद रखना के आर नारायण भारत के पहले दलित राष्ट्रपति थे। होता क्या कि इतने बलिदानों के चलते अंत में 9 नवंबर 2000 को भारत में उत्तरांचल नाम से 27वें राज्य का गठन कर दिया जाता है और बाद में जाकर उत्तरांचल का नाम 1 जनवरी 2007 को उत्तराखंड रख दिया जाता है। और पहले जो आपके मुख्यमंत्री बनते हैं वो बनते हैं नित्यानंद स्वामी, ये बीजेपी से रहते हैं, ठीक है ना, उत्तराखंड के पहले मुख्यमंत्री बनते हैं। ठीक है, तो इस लेक्चर को यहीं तक रखते हैं। जय हिंद, जय भारत।